प्रबू येसु मस्य के नाम से नमस्कार येशु को साथ चलने की अनवो को आपने अतीव तम से पाया है क्या प्रति दिन उनके साथ चलते हैं पच्छन को पढ़कर अद्दियन करकर येशु तो मेरे साथ रहना करकर परात्ना करते हैं आज कहे हैं प्रभू की उपस्तित क्यों पाये हैं नहीं बाई चारों तरप से डर की प्थंबवना है क्या होगा कैसे होगा दुनिया की बातों को देखने समय गबराहट है सब लोग विपति के चलते डरते हैं इसलिए माही भी जब देखता हूं मुझे भी गबराहट हा रह यह सोच रहे हैं ना धरिये मद बदन संगिता इकानबे पहला वचन में प्रभू क्या कहता है जो पर्मप्रतान के चायवे स्तान में बैटा रहे वे शर्वशक्तिमान की चाया में टिखाना पाएगा पर्मप्रतान प्रभू पर्मप्रतान है उनके चाय में जो बैटा है वो अमेशा सुरचित रहेगा। उनकी चाया में हम बैटेवे हैं। प्रभु की चाया में हम रहते हैं। किसी मनश ये उसकी चाया को अलग कर सकते हैं नहीं। जहां कर भी मनश चाया उसके चाया भी अमेशा उसके साथ हैं। अलग नहीं कर सकते हैं। वैसे ही प्रभू की चाया में हम रहते हैं, हमें कोई अलग नहीं कर सकते हैं, उनके नस्तिक में जैसे चाया अमेशा साथ में रहता है वैसे ही प्रभू भी अमारे संग रख कर, हम सबसे कहता है तु मेरे चाया में रहो, हमें प्रभू साथ रखा है, सर्वशक्तिमान की चाय कभी-कभी खड़ी दूप में किसी को देखे हैं कभी-कभी जो बहने रहती है। रिशन दुकान में लंबी कतार में उनके लिए कड़ाराना पड़ता उस वक्त। अगर चोटे बचे उनके साथ हैं उस वक्त अपनी गोदी में अपनी कपड़े में उनको चिपा कर रखकर संभालती है। क्या आप ध्यान दिये हैं इस प्रकार मां संभालती है। एक मा की ममता मेरा बेटा बेटी को पर दूप नहीं रहना उनको संभालने के लिए बहुत कोशिस करती है। वैसे ही प्रबु भी मेरे चाया में रह जाओ बेटा। मेरे चाया में मैं तुमको संभालूंगा प्रबु कहता है। उनके चाया में रहना कितना सुरचित है, इसके बात क्यों आप डरना है, आप डरिये मत, आपका संग वो रखा है, इसलिए अपना पांस वो रखा है, इसलिए आपको गबराना नहीं, चिंता नहीं करना, वो आपको आकरी तक चलाएगा। कितना सुरचित के बात है ना प्रबु को स्तुति करेंगे। चाया में रखके संबालता है प्रबु जी, ये शुकर नाम से सुति करता हूँ, प्रातना करता हूँ पिता, आमेन, आमेन